नमस्कार दोस्तों, आशा रखता हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। Myself Bhavin sir from Sahas Institute of Commerce, your own personalised hi tech digital classes. दोस्तों, अगर आप लोग कॉमर्स स्ट्रीम के हो तो आप लोगों ने चार्टर्ड अकाउंटेंसी कोर्स के बारे में जरूर सुना होगा, which is one of the best and top rank course of the commerce stream. अगर आपके पास सीए कोर्स के बारे में जानकारी नहीं है तो यहां पे आई बटन पे क्लिक करके या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैंने लिंक दी है, उस पे क्लिक करके ये CA foundation के कोर्स के बारे में सारी जानकारी आप लोग ले लीजिए। और अगर आपने ये ऑलरेडी इंफॉर्मेशन देख ली है और आपने ये कंफर्म कर दिया है कि सर मुझे सीए करना ही है, तो इसके लिए आपको ICAI में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना होता है। पर बहुत सारे स्टूडेंट को ये ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस कंफर्म पता नहीं होता है, जिसमें बहुत सारे कंफ्यूजन्स और गलतियां हो जाती है। तो आपको बिल्कुल भी चिंता नहीं करनी है दोस्तों। इस सेशन के अंदर मैं आपको ICAI में ऑनलाइन CA foundation का रजिस्ट्रेशन कैसे करना है ये स्टेप टू स्टेप समझाने वाला हूं। तो आप इसको अच्छे से देखिए और इन्हीं स्टेप्स को फॉलो करके आप भी अपना CA foundation का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों आप लोग अपना ये जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो लैपटॉप या कंप्यूटर से ही करोगे। आपको मोबाइल फोन से ये ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन नहीं करना है, क्योंकि उसके अंदर कुछ स्टेप्स ऐसे हैं जहां पे मोबाइल से रजिस्ट्रेशन करने में आपको दिक्कत हो सकती है। तो सब लोग लैपटॉप या कंप्यूटर से रजिस्ट्रेशन करें, जिसमें आप कोई भी ब्राउजर को ओपन करें। और यहां पे मैंने जो गूगल क्रोम है वो ओपन किया है और यहां पे हम लोग सबसे पहले लिंक जो है वो लिखेंगे। सिंपल, अगर आपको कुछ नहीं पता है, एग्जैक्ट लिंक नहीं पता है तो icai.org लिखिए, यहां पे icai.org। तो आप लोगों के सामने ये ICAI की वेबसाइट ओपन हो जाएगी। ये वेबसाइट के ऊपर आपको ICAI के बारे में सारी जानकारी अभी मिलेगी। और यहां पे आप थोड़ा नीचे आओगे तो आप यहां पे देख सकते हो सेल्फ सर्विस पोर्टल ये आपको मिलेगा। तो यहां पे आप सेल्फ सर्विस पोर्टल पे क्लिक करें तो आप लोगों के सामने इस तरह से ये पेज ओपन हो जाएगा। यहां पे अगर आपने ऑलरेडी प्रोसेस किया हुआ है या अकाउंट क्रिएट किया हुआ है तो सीधा यूजर आईडी और पासवर्ड लिख के लॉगिन करोगे। बट अगर आप लोग यहाँ पे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फर्स्ट टाइम कर रहे हो तो यहाँ पे फर्स्ट टाइम यूजर जो लिखा है, फर्स्ट टाइम यूजर और न्यू स्टूडेंट, उसके ऊपर क्लिक करेंगे। तो इसके ऊपर हम लोग क्लिक करेंगे तो आप लोगों के सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें आपको आपकी जो पर्सनल डिटेल्स है वो यहाँ पे फिलअप करनी है। देखिए पर्सनल डिटेल्स जो कि बेसिक इंफॉर्मेशन है जो कि सभी स्टूडेंट्स को फिलअप करनी है। तो यहां पे देखिए सबसे पहले आपको सैल्यूटेशन लिखना है, मतलब आपके नाम के आगे जो भी लिखता है मिस्टर, मिसेस, मिस, जो भी लगता है वो लिखेंगे। यहां पे मैं रजिस्ट्रेशन करूंगा तो यहां पे मैं लिख रहा हूं मिस्टर। अगर कोई मैरिड वीमेन है तो यहां पे लिखेंगे मिसेस या मिस या मिस या एमएक्स। तो यहां पे आपका जो भी सैल्यूटेशन लगता है वो आप सिलेक्ट करोगे। मैं यहां पे लड़के का रजिस्ट्रेशन कर रहा हूं तो मैंने मिस्टर टिक किया है। अभी यहां पे आपको आपका फर्स्ट नेम मतलब आपका नाम लिखना है। यहां पे आपका नाम लिखने के बाद मिडल नेम में आपको आपके फादर का नाम या स्पाउस का नाम लिखना है। तो यहां पे मैं फादर का नाम लिखूंगा और लास्ट में सरनेम।
इतना फिलअप कर देने के बाद आपको आपकी बर्थ डेट लिखनी है। यहाँ पे बर्थ डेट में आप जो कैलेंडर का सिंबल लगा हुआ है उसके ऊपर क्लिक करोगे और सबसे पहले आप अपना बर्थ ईयर सिलेक्ट कर दोगे, ठीक है। और यहाँ पे बर्थ ईयर में आपको आपका जो भी बर्थ ईयर है वो आधार कार्ड या आपके जो एलसी होगी उसके ऊपर लिखा होगा वो यहाँ पे लिखना है। तो 2014 ये ईयर सिलेक्ट कर देने के बाद आप लोग सिलेक्ट करोगे मंथ, तो यहाँ पे मार्च मंथ, और उसके बाद आपको सिलेक्ट करनी है डेट। तो जो स्टूडेंट की जो भी डेट होगी वो डेट यहाँ पे सिलेक्ट करेगा। यहाँ पे 22 मार्च 2004, तो इस तरह से हम लोग लिखेंगे। उसके बाद आपको आपका ईमेल आईडी लिखना है। इसमें बहुत ध्यान रखना है दोस्तों, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर लिखे उस वक्त कोई भी गलती ना हो, ये ध्यान रखना, क्योंकि आपको ओटीपी भी उसके ऊपर आएंगे और जो भी इंपॉर्टेंट कम्युनिकेशन ICAI आपके साथ करेगी वो इसी मेल आईडी और मोबाइल नंबर पे होंगे। तो अगर आप यहां पे गलतियां करोगे तो आपको फिर जो भी जरूरी मैसेज है वो नहीं मिलेंगे और आगे चल के आपको दिक्कतें आएगी। ध्यान से आप लोग अपना ईमेल आईडी लिख देते हो, उसके बाद आपको वही email ID as a confirm लिखना है और यहां पे आप इस तरह से कॉपी पेस्ट करने जाओगे तो नहीं होगा, आपको फिर से टाइप ही करना होगा, क्योंकि ये ईमेल आईडी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपने पहली बार गलती की है तो आप उसको ही कॉपी पेस्ट करोगे तो वो गलत ही लिखा जाएगा, इसलिए आपको फिर से ही टाइप करना होगा। जैसे ही आप अपना ये ईमेल आईडी फिर से लिख देते हो, उसके बाद आपको आपका मोबाइल नंबर लिखना है। तो मोबाइल नंबर लिखते वक्त भी ध्यान रखना है कि कोई गलती ना हो। तो आप लोग अपना मोबाइल नंबर भी यहाँ पे लिख दोगे। उसके साथ साथ यहाँ पे जो सैल्यूटेशन आपने लिखा था उसके नीचे आपको आपकी जेंडर भी सिलेक्ट करनी है। तो मेल है तो मेल, फीमेल है तो फीमेल और ट्रांसजेंडर है तो ट्रांसजेंडर, तीनों ऑप्शन मिले हुए हैं। कंट्री का कोड, तो यहाँ पे आप इंडिया है तो हमारा 91 कोड आएगा। वैसे भी आपको पता है जब भी आप कोई मोबाइल नंबर लिखते हो तो आगे प्लस नाइन वन आता ही है, जो नाइन वन है वो हमारे इंडिया का कोड है, तो वो यहाँ पे लिख दोगे। मोबाइल नंबर लिख दिया, फिर कंफर्म कंट्री कोड, तो कंट्री कोड आप फिर से कंफर्म करोगे जो कि 91 है। और उसके बाद आपको फिर से अपना मोबाइल नंबर लिखना है, मोबाइल नंबर भी फिर से टाइप ही करना है ताकि गलती ना हो, ये ध्यान रखोगे। तो मैं यहां पे स्टूडेंट का नंबर फिर से लिख देता हूं। उसके बाद कंट्री नेम, तो कंट्री नेम इंडिया अपना पहला ही रहेगा और नेशनलिटी इंडियन। ये सारी चीजें आप लोग लिख देते हो, ध्यान से देखना है, सारी चीजों को प्रॉपरली कंफर्म करना है, खास करके आपके ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को। इतनी चीजें आप लोग लिख देते हो। उसके बाद आप यहाँ पे जनरेट ओटीपी पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको लिख के आएगा कि OTP will be sent on your mobile number, और आपने जो मोबाइल नंबर लिखा है उसके ऊपर ओटीपी आएगा। तो आप खास ध्यान से देखिए, उसके ऊपर जो ओटीपी आएगा वो आपको फिर यहाँ पे कंफर्म करना होगा। जैसे यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको कैप्चा कोड लिखने का आएगा, जो कि यहाँ पे ऊपर लिखा ही होगा, वो आपको देख के कॉपी कर देना है four T N eight W W A, ये हम लिख के सबमिट पे क्लिक कर देंगे। तो देखो OTP send to your registered mobile number and email ID, और ये दोनों हम लोग वेरीफाई करेंगे।
तो देखो इस तरह से आपको आपके मोबाइल नंबर पे इस तरह से मैसेज आ जाएगा अपने ओटीपी का। तो वो देख के आप यहां पे जो ओटीपी का बॉक्स है वहां पे ये ओटीपी नंबर लिख दोगे। मैं यहां पे लिख देता हूं। और जैसे पे आप ओटीपी नंबर लिख देते हो यहां पे वैलिडेट ओटीपी के ऊपर क्लिक करोगे तो देखो OTP has been validated successfully. So do you want to submit your form now? Yes, हमारा वैलिडेशन हो चुका है। तो यहाँ पे यस सबमिट नाउ पे क्लिक करोगे और यहाँ पे ये सारी इंफॉर्मेशन आपको लिखी हुई मिलेगी that are you sure you want to submit the registration form, क्योंकि यहाँ पे देखो प्लीज एंटर योर सैल्यूटेशन, ये जो सारी इंफॉर्मेशन हमने फिलअप की है वो एक बार फिलअप होने के बाद वो चेंज नहीं हो सकता। तो आपने सब कुछ देख के क्लिक कर दिया हो तो यहाँ पे ओके के ऊपर आप लोग क्लिक करोगे। तो जैसे ही आप लॉगिन के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा, जहां पे आपको click on the form for transaction और उसके नीचे लिखा है फॉर सीए कोर्स। तो अप्लाई फॉर सीए कोर्स के ऊपर क्लिक करोगे और यहां पे व्यू प्रोफाइल और उसके नीचे देखिए कोर्स रजिस्ट्रेशन दिया हुआ है, वहां पे आप क्लिक करोगे तो यहां पे दो चीजें आएगी, apply for foundation course and apply for direct entry. Direct entry किनके लिए है? जिन लोगों ने अपना बैचलर कंप्लीट कर दिया है उन लोगों को डायरेक्ट एंट्री, मतलब CA foundation नहीं करना होता है, सीधा सीए इंटर में, CA Foundation की जरूरत नहीं रहेगी, सीधा सीए इंटर में मिलेगा। हाँ, अगर आप टेंथ कंप्लीट कर चुके हो, eleven twelfth, first year, second year, तब तक तो आपको CA Foundation करना है, तो ये CA Foundation लेवल की एंट्री होती है। और ग्रेजुएशन कंप्लीट कर दिया है, अगर कॉमर्स बैकग्राउंड से है तो 55% एंड अबोव से कंप्लीट किया है तो ये डायरेक्ट एंट्री का बेनिफिट ले सकते हैं। नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड वाले हो और वो सीए करना चाहते हो तो उनके बैचलर में कम से कम 60% होने चाहिए, तो वो यहां पे डायरेक्ट एंट्री वाले कोर्स में जाएंगे। यहां पे आप डायरेक्ट एंट्री नहीं, CA Foundation के रूट के थ्रू जा रहे हो तो CA Foundation के ऊपर क्लिक करोगे। पर इससे पहले मैं आपको यह भी बता दूं दोस्तों कि अगर किसी स्टूडेंट ने आगे की बेसिक इंफॉर्मेशन फिलअप की और उसके बाद किसी का लॉग आउट हो गया या बंद कर दिया या एक आध गलती से इस तरह से बैक लग गया और बाहर आ जाते हो, तो यहां पे आप फिर से क्रिएट अकाउंट करने की कोशिश मत करना। आप लोगों के रजिस्टर्ड ईमेल आईडी के ऊपर आपको ICAI की तरफ से एक मेल आया होगा। देखिए इस तरह से एक मेल आपको ICAI की तरफ से आएगा जिसके अंदर आपको आपका यूजर आईडी और पासवर्ड भेजा होगा। तो ये यूजर आईडी और पासवर्ड आपको संभाल के रखना है। और यहां पे अगर आप बाहर निकल गए हो या प्रोसेस पेंडिंग में है, आधी एप्लीकेशन फिलअप हुई है, तो यहां पे ये वाले पेज पे आके आप अपना ये यूजर आईडी और पासवर्ड लिख के लॉगिन पे क्लिक कर देना, तो सीधा आप उस पेज के ऊपर फिर से आ जाओगे। तो यहां पे मैंने आपको यह भी बता दिया कि अगर एक बार एग्जिट हो जाते हो या फॉर्म आधा फिलअप किया है तो कैसे फिर से आपको अपनी पेंडिंग प्रोफाइल को कंप्लीट करना है। तो यहाँ पे हम लोग फिर से अप्लाई फॉर सीए कोर्स कर देंगे। यहाँ पे कोर्स रजिस्ट्रेशन और ये फाउंडेशन के लिए हम लोग अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे हम लोग क्लिक करेंगे फॉर फाउंडेशन एंट्री। तो यहाँ पे अपने को सबसे पहले ये जो रजिस्ट्रेशन नंबर है, पर्सनल डिटेल्स, ये फिलअप करनी है। रजिस्ट्रेशन नंबर आपको ICAI के मेल में आ चुका है, कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे कॉपी हो जाएगी, आपको पेंडिंग इंफॉर्मेशन ही फिलअप करनी होगी। तो देखिए ये रजिस्ट्रेशन नंबर जो है वो आ गया, सैल्यूटेशन, नाम, middle name, last name, gender, ये सारी बेसिक चीजें ऑलरेडी आ चुकी है। इसके बाद यहां पे आपको मैरिटल स्टेटस जहां से पेंडिंग है वो फिलअप करना है। तो अगर मैरिड है तो अनमैरिड, अनमैरिड है तो अनमैरिड, ऐसा मत लिखना सर इट्स कॉम्प्लिकेटेड, मतलब अभी आधा मैरिज हुआ है, ऐसा कुछ मत लिखना, अनमैरिड ही लिखना है। फिर अभी सर उसने यस का रिप्लाई नहीं दिया है तो मैं क्या लिखूं, तो भाई अनमैरिड ही लिखना है, सिंगल ही रहेगा तू। फादर्स नेम में आपको आपके पापा का नाम लिख देना है और यहां पे कंपलसरी आपको पापा और मम्मी का ही नाम लिखना है। सर मैरिज हो गए तो क्या स्पाउस के नाम लिखना है, स्पेशली गर्ल्स के, सर मैं हस्बैंड के नाम लिखूं? नहीं, यहाँ पे आपको पापा का और मम्मी का ही नाम लिखना होगा। तो यहाँ पे पापा का और मम्मी का नाम आप लोग फिलअप कर दोगे। उसके बाद गार्डियन का नाम, ये देखो कंपलसरी नहीं है, जहां पे ये एस्ट्रिक्ट मार्क किया हुआ है ये इंफॉर्मेशन कंपलसरी है जो सबको फिलअप करनी होगी। जिसके सपोज पेरेंट्स नहीं है तो वहां पे अपने गार्डियन का नाम लिख सकते हैं। यहाँ पे फोन नंबर आप चाहो तो लिख सकते हो, पान कार्ड नंबर चाहो तो लिख सकते हो, पासपोर्ट नंबर चाहो तो लिख सकते हो, ब्लड ग्रुप चाहो तो लिख सकते हो। ये सारी चीजें मैंडेटरी नहीं है, वॉलेंटरी है, मतलब अपनी मर्जी से अगर आपको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करनी है तो कर सकते हो। वीजा नंबर भी अगर देना है तो दो, ICAI का permission number, visa period, are you differently abled, ये कंपलसरी है। मतलब क्या आपको कोई फिजिकल डिफेक्ट है तो यहाँ पे नो है तो नो, अगर यस है तो क्या, ये आपको डिस्क्राइब करना होगा। यहाँ पे नो है तो नो कर देंगे। Are you a staff ward of an employee of ICAI, मतलब क्या ICAI के आप फैमिली मेंबर में से ही हो, तो यस है तो yes, otherwise no. Death of any parent during COVID 19, अगर आपके किसी पेरेंट की मम्मी या पापा ही कोविड की वजह से डेथ हो गई है तो यहां पे आप लोग उनकी इंफॉर्मेशन को मेंशन करोगे, यहां पे नहीं है तो नो। उसके बाद आपको यहां पे अपना करस्पॉन्डेंस एड्रेस, मतलब कि एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन, ये लिखना है, तो ये भी आप लोग प्रॉपरली लिखोगे। फिर आपको नीचे कंट्री का नाम सिलेक्ट कर देना है अपना, जो भी कंट्री है तो वो कंट्री ये कम्युनिकेशन के लिए। स्टेट, तो यहाँ पे आपको स्टेट का ऑप्शन मिल जाएगा, जो भी स्टेट है आप वो सिलेक्ट करोगे। डिस्ट्रिक्ट में आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट आता है, गुजरात में गुजरात सेलेक्ट किया है तो, या आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है वो यहाँ पे सिलेक्ट करोगे। यहाँ पे सिटी सिलेक्ट करनी है तो यहाँ पे सिटी में आपकी जो भी एप्लीकेबल हो रही है वो सिटी सिलेक्ट करोगे।
तो यहाँ पे आपके एड्रेस के हिसाब से आपकी ब्रांच जो एप्लीकेबल है वो आएगी, आपका पिन कोड नंबर ये भी आपको देना है। तो यहाँ पे आपकी इंफॉर्मेशन कंप्लीट हो गई। उसके बाद ये पूछा है कि is your permanent address same as correspondence address, मतलब आपका रहने वाला एड्रेस और आप जहां पे कम्युनिकेशन करवाना चाहते हो वो दोनों सेम है क्या? तो अगर सेम है तो यस पे क्लिक करोगे तो सारे डेटा नीचे कॉपी पेस्ट हो जाएंगे। अगर अलग है तो आप अपना नीचे परमानेंट एड्रेस अलग से दोगे, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि कुछ स्टूडेंट कोई और सिटी में रहते हैं और पढ़ाई के लिए कुछ और सिटी में जाते हैं, तो करस्पॉन्डेंस वो जिस सिटी में रह रहे वहां से होगा, जबकि उनका ओरिजिन, उनका ओरिजिनल रेसिडेंस वो अलग हो तो उन लोगों के लिए अलग अलग होगा। तो आप नो लिखोगे या नो पे टिक करोगे तो नीचे आपको अपना परमानेंट एड्रेस फिर से लिखना होगा। यहाँ पे सेम है तो ये नीचे पूरा कॉपी पेस्ट हो जाएगा। इसके बाद आपको नीचे आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, जनरल है, एससी है, एसटी है, ओबीसी है, जो भी है वो सेलेक्ट करना होगा। Nationality Indian, annual income of parent, ये अगर आपको दिखाना है तो बता सकते हो, नहीं दिखाना है तो भी चलेगा। वैसे सब लोग गलत गलत दिखाते हैं, बहुत गरीब बन जाते हैं, तो आप गरीब बन के भी दिखा सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और जैसे ही इतनी इंफॉर्मेशन फिलअप हो जाएगी आप यहां पे क्लिक करोगे सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर, तो यहां पे डेटा सेव्ड सक्सेसफुली, देखो ऊपर मैसेज आ गया डेटा सेव्ड सक्सेसफुली, तो हम यहां पे ओके कर देंगे। उसके बाद आपको आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल्स देनी है। देखो पर्सनल डिटेल दे दी, अभी हम सेकंड नंबर पे है क्वालिफिकेशन डिटेल्स, जहां पे आपने अपना टेंथ स्टैंडर्ड ऑब्वियस है कि कंप्लीट किया ही होगा, क्योंकि बिना टेंथ कंप्लीट किए आप लोग CA foundation का रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते। तो यहां पे आप अपने क्लास टेन की इंफॉर्मेशन डालोगे जो कि कंपलसरी है। फिर क्लास ट्वेल्व जो है वो अगर आपने कंप्लीट कर दिया है, आपके पास रिजल्ट है तो वो लिखोगे, नहीं है तो नहीं लिखोगे। तो यहां पे क्लास टेन की डिटेल्स डाल देंगे। टेंथ की इंफॉर्मेशन फिलअप कर देने के बाद ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की इंफॉर्मेशन, अगर आपने ट्वेल्थ की एग्जाम देनी ही बाकी है तो, तो यहाँ पे कुछ भी फिलअप नहीं करना है। मतलब टेंथ के बाद आप इलेवंथ या ट्वेल्थ की पढ़ाई के साथ ही रजिस्ट्रेशन कर रहे हो CA foundation का, तो आपको ये ट्वेल्थ वाले कॉलम में कुछ नहीं फिलअप करना है। अगर आपने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की बोर्ड की एग्जाम दे दी है तो आप अपने एग्जाम का रोल नंबर यहाँ पे लिख दोगे, बोर्ड कौन सा एप्लीकेबल है वो लिखोगे, मंथ लिखोगे, ईयर लिखेंगे यहाँ पे जो भी एप्लीकेबल होता है वो, और यहाँ पे स्टेटस क्या है आपका, तो आपका रिजल्ट अगर बाकी है तो अवेटेड पे क्लिक करोगे, और अगर पास हो गए हो तो पास पे क्लिक करोगे। अगर आपका रिजल्ट अभी बाकी है या अभी आपने ट्वेल्थ की एग्जाम ही नहीं दी है तो ध्यान रखना कि आपका प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन होगा। प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन का मतलब ये कि जैसे ही आपका रिजल्ट आता है बाद में आपको अपने ट्वेल्थ की मार्कशीट को अपलोड करना होगा। मतलब आपका रजिस्ट्रेशन हो गया, आप पढ़ाई भी तैयार शुरू कर सकते हो, पर जब तक आप अपने ट्वेल्थ का रिजल्ट अपलोड नहीं करते हो तब तक आप एग्जाम देने के लिए एलिजिबल नहीं होते हो। तो यहां पे हम लोग ओके कर देंगे क्योंकि हमें पता ही है कि जब ट्वेल्थ का रिजल्ट आएगा तो हमको अपलोड कर देना है। अगर एग्जाम ही देनी बाकी है तो भी आपका प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन ही कंसीडर होगा। जब आप ट्वेल्थ कंप्लीट कर दोगे तभी आपका रजिस्ट्रेशन फाइनल माना जाता है। हाँ, रिजल्ट आ गया हो तो यहाँ पे अवेटेड की जगह पे आप पास पे क्लिक करते हैं, ठीक है। अगर किसी ने डिप्लोमा या कुछ और किया है तो यहाँ पे वो सिलेक्ट करना है, वो इंफॉर्मेशन फिलअप करनी है।
उसके बाद नीचे यहां पे लेफ्ट साइड पे आप देखोगे मीडियम ऑफ स्टडी, जिसमें आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, इंग्लिश या हिंदी। तो आपको जो भी ऑप्शन रखना है वो क्लिक करोगे। यहां पे मैं इंग्लिश सिलेक्ट करूंगा और सारे इंफॉर्मेशन हमने फिलअप कर दिए इस पेज की, तो सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। तो देखिए, हाँ, मार्कशीट अपलोड करनी रह गई है, please upload class 10th marksheet, तो वो भी हम अपलोड कर देते हैं। यहां पे देखिए आपको जो आपका कर्सर है वो यहां पे राइट साइड पे स्क्रॉल करना होगा। तो यहां पे देखो आपको जहां पे पास लिख दिया है 10th standard में, वहां पे आपको आपके मार्क्स ऑब्टेन कितने हैं वो लिखने हैं। तो ये मार्क्स ऑब्टेन में आपको आपके जो रिजल्ट की कॉपी है उसके ऊपर देखना है, जितने मार्क्स आए हैं वो आपको लिखना है। तो मैं यहां पे लिख देता हूं मैक्सिमम मार्क्स, मतलब आपके टोटल कितने मार्क्स की एग्जाम थी, तो जितने भी मार्क्स की एग्जाम हो वो आपको लिखना है। उसके बाद परसेंटेज तो वहां पे ऑटोमेटिकली आ जाएंगे, क्योंकि आपने मैक्सिमम मार्क्स में से आपको कितने आए हैं उसके हिसाब से ये मेंशन हो जाएगा। अगर आपके सीजीपीए आए तो वो आपको मेंशन यहां पे करना होगा। तो यहां पे आप लास्ट में देखो क्लिक here to upload, और यहां पे आपको आपकी फाइल अपलोड करनी है। तो यहां पे हम क्लिक here to upload पे क्लिक करेंगे और यहां पे मार्कशीट या सर्टिफिकेट को हम लोग ब्राउज करेंगे। देखो यहां पे आप ब्राउज पे क्लिक करोगे तो आपने जहां पर भी ये कॉपी ले ली है वहां से आप डाउनलोड करोगे। यहाँ पे मैंने 10th की मार्कशीट ले ली है तो हम डबल टिक कर देंगे तो ये फाइल ऑटोमेटिकली सिलेक्ट कर दी जाएगी। देखिए हो गया, फाइल सक्सेसफुली अपलोडेड, ठीक है, डन। तो हम बंद कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए अपनी जो मार्कशीट है वो यहाँ पे अपलोड हो गई है। देखो यहाँ पे स्टेटस आपको राइट साइड पे देखने को मिल जाएगा अपलोडेड, क्लियर। उसी तरह से अगर 12th का रिजल्ट आ गया हो तो उसको भी यहाँ पे हम लोग इंफॉर्मेशन फिलअप करते हैं। हालांकि यहाँ पे रिजल्ट अवेटेड है, पेंडिंग है, तो ये फिलअप करने की जरूरत नहीं है। और अब हम लोग क्लिक कर देंगे सेव एंड एग्जिट पे, सेव एंड नेक्स्ट पे। यहां पे एक चीज आप लोग ध्यान रखना दोस्तों कि अगर आप लोगों ने 12th standard में रिजल्ट अवेटेड लिखा है, मतलब कि आपने एग्जाम दे दी है, तो आप लोग यहां पे आपके जो एडमिट कार्ड है आपके स्कूल की तरफ से आपको जो मिला होगा वो बोर्ड वाला, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको दिखा रहा हूं ये स्टूडेंट का, इस तरह से आपको जो एडमिट कार्ड मिला होगा आपको इसकी स्कैन कॉपी यानी कि पीडीएफ फाइल आपको यहां पर अपलोड करनी होगी 12th standard के बाजू वाले में। तो देखिए यहां पे हम लोग सिलेक्ट करते हैं, ब्राउज करके जो भी 12th standard की हमारा एडमिट कार्ड की कॉपी है उसको हम यहाँ पे अपलोड कर देंगे। देखो यहाँ पे आ गया फाइल सक्सेसफुली अपलोडेड, तो क्लोज पे क्लिक कर देंगे। देखिए यहाँ पे स्टेटस आ गया अपलोडेड, ठीक है, दोनों। अगर आपने 12th के बारे में मेंशन ही नहीं किया है, मतलब आपने एग्जाम ही ना दी हो 12th standard की, तो आपको वो सिलेक्ट नहीं करना है। रिजल्ट आ गया हो आपके पास 12th का रिजल्ट हो, तो आपको यहां पर 12th standard के रिजल्ट की पीडीएफ अपलोड करनी होगी। तो तीन चीजें ध्यान रखना कि अगर आपने 12th की एग्जाम ही नहीं दी है अभी तक तो कुछ नहीं आएगा।
आपने एग्जाम दे दी है पर रिजल्ट बाकी है तो आपके एडमिट कार्ड की पीडीएफ अपलोड करोगे, और अगर आपका ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का रिजल्ट आ गया है तो यहाँ पे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के रिजल्ट की पीडीएफ अपलोड करोगे। ये चीज ध्यान में रखना और उसके बाद ही यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना। तो देखो सारे डेटा सक्सेसफुली सेव हो गए, तो यहाँ पे हम लोग ओके के ऊपर क्लिक करेंगे तो फाइनली अपने पास इंफॉर्मेशन आ जाएगी पेमेंट की। पर इससे पहले देखो यहाँ पे क्या करना है आपको, अपलोड दी फोटो, आपको आपका फोटोग्राफ अपलोड करना है। इसके लिए आप लोग पहले से ही आपके लैपटॉप में, आपके मोबाइल फोन में जो फोटो है उसको क्लिक करके आपके लैपटॉप में ट्रांसफर कर दोगे आपके पासपोर्ट साइज का फोटो और आपके सिग्नेचर का फोटो। तो यहाँ पे देखिए हम लोग अपलोड करते हैं जो दो चीजें कंपलसरी, देखो दो चीजों के बाजू में एस्ट्रिक मार्क है, ये अपलोड फोटो के ऊपर, तो चलिए यहाँ पे हम क्लिक करते हैं और फोटोग्राफ अपलोड करते हैं। देखिए चूज द फाइल, यहाँ पे आपको ध्यान रखना है आपकी जेपीजी इमेज वाली फाइल सेलेक्ट करनी है, तो हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। देखो your photo is uploaded successfully, close पे क्लिक कर देंगे। चलिए ये हो गया। उसके बाद दूसरा अपने को करना है सिग्नेचर, तो क्लिक फॉर सिग्नेचर, ब्राउज के ऊपर क्लिक करोगे और यहाँ पे आपका जो सिग्नेचर है वो फोटोग्राफ आप क्लिक कर दोगे तो वो भी हमारा यहाँ पे हो गया। तो देखो दोनों के बाजू में अपलोड आ चुका है, ठीक है। उसके बाद अगर एलसी हो तो आप अपलोड कर सकते हो, हालांकि वो कंपलसरी नहीं है, तो कंपलसरी जो नहीं है वो डेटा हम लोग यहाँ पे अपलोड नहीं करेंगे। उसके बाद आप पेमेंट में जाओगे, सबसे पहले तो ये फाइनेंशियल 22 23 फाइनल आपकी जो पेमेंट है उसके लिए जानकारी ले लीजिए कि आपको नॉर्मली 9200 रुपीज का रजिस्ट्रेशन सभी स्टूडेंट्स को करवाना है, ठीक है। ये ध्यान रखना है, अगर यूएस मतलब आप इंडिया के नहीं हो तो यूएस डॉलर ये आपको फीस पे करनी होगी। यहाँ पे हम लोग मेनली 9200 रुपीज का ही रजिस्ट्रेशन करवाएंगे। यहाँ पे आपको ऐसा भी दिया जाएगा कि अगर आपको स्टूडेंट जर्नल, मेंबर जर्नल चाहिए तो चार सौ रुपए एक्स्ट्रा भी होंगे, यानी कि 9600। तो मैं ये रेकमेंड नहीं करूंगा। तो आपको ये सब्सक्रिप्शन फॉर मेंबर जर्नल जो लिखा है उसके ऊपर टिक मार्क करने की जरूरत नहीं है, वो आप करोगे तो आपको 9600 रुपीज पे करने होंगे, आपकी मर्जी है। स्टूडेंट के ऊपर मैं इसको छोड़ता हूं कि अगर आप करना चाहो तो कर सकते हो, अदरवाइज 9200 का पेमेंट करना है। तो यहां पे आप नीचे पेमेंट के लिए यहां पे देखो, once form is submitted through OTP the content of the form can not be change, मतलब अब हम लोग जो ओटीपी है वो जनरेट करने वाले हैं वो हो गया, मतलब आपके फॉर्म की सारी इंफॉर्मेशन फाइनल हो गई है। तो देखो OTP will be sent on your mobile number, ऐसा मैसेज लिख के आ जाएगा, तो मोबाइल पे देखना है आपको ओटीपी आ जाएगा। ओके पे क्लिक करेंगे और आपको यहां पे कैप्चा कोड आएगा, वो कैप्चा कोड लिखना है, तो यहां पे हम लोग कैप्चा कोड लिख देते हैं। तो ये कैप्चा कोड लिख के सबमिट के ऊपर हम लोग क्लिक कर देंगे। तो देखो OTP send to your registered mobile number and email ID, ऐसा मैसेज आपको दिखेगा। तो देखिए आपके मोबाइल में आपको दूसरा ओटीपी आया होगा, क्योंकि पहला एक बार ओटीपी आ गया हो, तो यहाँ पे दूसरा वाला आपको देखना है जो फाइनल अभी आपने प्रोसेस किया और जो ओटीपी आया है वो वही हम यहाँ पे लिख देते हैं।
और ओटीपी लिख के वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक कर देंगे। तो देखो तो देखो यहाँ पे OTP has been validated successfully, do you want to submit your form? Obviously इसी के लिए तो मेहनत की है। तो यहाँ पे हम लोग सबमिट पे क्लिक कर देंगे। देखिए कंफर्म कर दीजिए, आपका ये सारी चीजें यहाँ पे हो गई है। और यहाँ पे ये चीज आपके लिए खास इंपॉर्टेंट है, you will get a separate email communication from centralized dispatch system for study material through SMS और email in 2-3 days after making the payment successfully. मतलब जैसे ही आपका पेमेंट का काम हो जाएगा उसके 2-3 दिन के बाद, जो कि शायद 4-5 दिन का भी टाइम ले ले, टेंशन मत लेना, उसके ऊपर ओटीपी नंबर आएगा। उसके बाद आप फिर आपको जो ऑनलाइन बुक्स मंगवानी है CA foundation की, उसके लिए अलग से प्रोसेस करोगे, इसके लिए अलग से वीडियो यहां पे प्रोवाइड होगा। तो यहां पे हम लोग ओके के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहां पे आपके पास पेमेंट के लिए अलग अलग ऑप्शंस आ जाएंगे कि आप कौन से मोड से पेमेंट करना चाहते हो, जैसे कि मोबाइल वॉलेट हो गया यहाँ पे, या फिर ईएमआई या डेबिट या क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग, आप जो भी करना चाहते हो वो प्रोसेस यहाँ पे कर सकते हो। तो यहाँ पे हम लोग प्रो में क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे आप लोग अपने क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड की सारी इंफॉर्मेशन फिलअप करने के बाद पे पे क्लिक कर दोगे। तो यहाँ पे पेमेंट पे क्लिक किया तो देखो प्रोसेसिंग पेमेंट, देखो यहाँ पे आपको successfully send the one time password, आपका जो भी मोबाइल नंबर होगा उसके ऊपर आपको ये ओटीपी आ जाएगा जो आपको यहाँ पे लिख देना है। तो यहाँ पे ओटीपी नंबर लिख देने के बाद आप सबमिट पे क्लिक कर दोगे। तो देखो जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक कर दोगे आपके सामने जो प्रोसेस होगा वो प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद, तो जैसे ही आपका फीस पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा आपके सामने आपकी जो एप्लीकेशन की फीस आपने पे की है वो रिसिप्ट डाउनलोड हो जाएगी। यहां पे आपको फिर से भी देखना हो तो फीस पेमेंट रिसिप्ट के ऊपर क्लिक कर सकते हो और उसको डाउनलोड कर सकते हो। तो यहां पर देखिए आप लोग क्लिक करोगे तो आपकी रिसिप्ट डाउनलोड हो जाएगी। देखिए यहां पे ये रिसिप्ट आपको चेक कर लेना है कि 9200 रुपीज का आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो गया हो और आपका रिसिप्ट नंबर यहाँ पे ये खास जो पहली दो चीजें हैं, आपका नाम प्रॉपर चेक करोगे, फिर आपका एप्लीकेशन का नंबर और आपका रिसिप्ट नंबर जो आपने पेमेंट किया है वो, ये आपके लिए खास इंपॉर्टेंट है। आप इसको डाउनलोड कर दोगे, सेव कर दोगे, ताकि आपको फ्यूचर में कभी भी जरूरत लगे तो इसको आप एज अ रेफरेंस इस्तेमाल कर सके। तो I hope दोस्तों कि ये CA foundation के रजिस्ट्रेशन का पूरा प्रोसेस आपको क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा। इसमें अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन या दिक्कत हो तो आप हमें इन्फॉर्म कर सकते हैं। और अगर आप सीए का एक्सीलेंट Conceptual एजुकेशन लेना चाहते हैं तो Sahas Institute आपको अलग-अलग स्टडी ऑप्शंस प्रोवाइड करता है, जिसमें सबसे पहला है हमारे offline smart classroom study programme, जिसमें आप हमारे क्लासेस में आके हमारे एक्सपर्ट फैकल्टीज के साथ High Tech क्लासेस में एजुकेशन ले सकते हैं। दूसरा है ऑनलाइन लाइव वर्चुअल क्लासेस, जिसमें आप कहीं से भी हमारे जो फैकल्टीज है उसके साथ लाइव एजुकेशन ले सकते हैं। और ये भी बहुत ही एडवांस लेवल का होता है, जिसमें आपको ऐसा ही लगेगा जैसे आप हमारे डिजिटल क्लासरूम में ही प्रेजेंट हो। टू वे कम्युनिकेशन होता है ताकि स्टूडेंट जो घर से पढ़ रहे हैं उनको भी कोई भी दिक्कत ना हो। और तीसरा और सभी स्टूडेंट्स का फेवरेट वह Sahas Smart Studies एप्लीकेशन, जिसमें आपको प्री रिकॉर्डेड सेशंस मिलते हैं, जो डेली लाइव लेक्चर्स होते हैं उसके भी वीडियोस मिलते हैं, जिसमें आप अनलिमिटेड टाइम व्यू कर सकते हो। और ये सभी चीजें आपको LOWEST FEES पे मिलती है। तो आप या आपके कोई भी फ्रेंड्स जो कि CA foundation करना चाहते हैं, वो सभी स्टूडेंट Sahas Institute के साथ जुड़ के LOWEST FEES पे बेस्ट क्वालिटी का एजुकेशन एक्सपीरियंस करके अपना नॉलेज और रिजल्ट दोनों ही टेरिफिक लेवल पे बढ़ा सकते हैं। सो टिल देन हमेशा मुस्कुराते रहे, सीखते रहे, आगे बढ़ते रहे। This is me Bhavin shah signing off. God bless you all. जय हिंद।